प्रथम शासग बप्पा रावन जिन्हें काल भोज के नाम से भी जाना जाता है इन्होंने सिंधु नदी की पश्चिम की ओर से बढ़ते आक्रमनों को सदियों तक रोके रखा इन्हीं के वंशज महराना कुम्भा हुए जिन्होंने अपने शासंकाल में 33 किलों का निर्मान करवाया जिन्में विश्व प्रसिद्ध कुम्भल गड़ और चित्तोड गड़ का विजय स्तंब मुख्य है इसी राजवंच में एक और महा प्रतापी राजा राणा सांगा हुए जिनका सामराज अफगानिस्तान तक पहला था जिनका जीवन चरित्र शारपूर्ण गाथाओं त्याग और बलिदान से भरा है युद्ध के दौरान उनके शरीर पर असी घाव लगे थे जिन में एक आँख एक हाथ और एक पाउं बुरी तरह से जखनी होते हुए भी स्वाभिमान की रक्षा के लिए युद्ध में वे सदैव तत पर रहे पराक्रम और बलिदान की इस गाथा में एक नाम पन्ना धाई भी है जोके गुर्जर जाती की धाई मा थी जिन्होंने अपने पुत्र चंदन का बलिदान दे कर राणा उदै सिंग की रक्षा की जिन के पुत्र महराना उरताप हुए महराना प्रताप का जन्म पाली जिले के अक्खे राज सोंगरा की पुत्री एवं महराना उदै सिंग की महरानी जैवंत कमर की कोक से विक्रम संबत 1597 में अर्थाद 9 मैं 1540 को पुम गड़ दें गुआ बानल्यकाल चित्तोन गड़ में गुजरा करीब 17 वर्ष की आयू में ही प्रताप का विवा हजबंदे कमर के साथ हुआ सन 1567 में अक्बर ने जब चित्तोन गड़ पर आक्रमन किया तो मेवार के प्रमुक सरदारों और सेना नायकों के आग्रह पर महराना उदै सिंग ने चित्तोन गड़ छोड़ दिया मुगलों के प्रती उनमें घ्रणा के भाव चाप्रत होगा अपने देश, कुल, गौरव और मात्र भूमी की मर्यादा के लिए प्राण न्योचावर करने वाले युद्धाओं और ललनाओं से प्रताप ने नकेवल सीख ली बलके ये घटना उनके जीवन का आधार बन गई अपने पिता के साथ दुर्गम पाहडों में रहने के बाद प्रताप ने गोगुंदा में अपना पड़ाव कायम किया परवरी पंद्रा सो बहत्तर को महराना उदैसिंग का देहान्त हुआ प्रताप की जेश्ठता और योग्यता को ध्यान में रखते हुए सरदारों ने उनको राजगदी पर आसीन किया भोली के दिन उनका गोगुंदा में राज दिलक हुआ उस समय तक लगभग सभी राजाओं ने मुगल समराट अकबर की अधिन का स्विकार कर ली थी एक मात्र महराना प्रताप ने अपना मस्तक अकबर के आगे नहीं जुकाया अपनी स्वाधीनता और सार्व भौमिकता के अधिकार को सर्वो परिमाना अपने द्रण निश्चय का परिणाम प्रताप अच्छी तरह जानते थे प्रताप मुगलों से लोहा लेने की तैयारी में जी जान से जुट गये 18 जून 1576 की सुबह हल्दी धाटी और खमनोर के मध एक मैदान में हैतिहासिक युद्ध हुआ जो बाद में रक्त तलाई के नाम से जाना गया महराना प्रताप की सेना गोगुंदा से हल्दी घाटी पहुँची जबके सेना पती मान संग के निद्रित्व में मुगल सेना ने हल्दी घाटी के ठीक नीचे मैदान में अपना मोचा जमाया मुगल सेना के हरावल दस्ते द्वारा घाटी में घुस बैठ करने के प्रयास की प्रतिک्रिया स्वरूभ महराना प्रताप की सेना मुघलों पर तूप पड़ी प्रताप के हरावल सेन्न दलों का नित्रिव पठान हाकिम हासू कर रहे थे भीलू राना, जो राना पूंजा के नाम से भी जाने जाते हैं उनके नेत्रिफ्व में भील आधिवासनों में गुरिला पद्धकी से युद्ध करते हुए मुगनों के छक्के ठुडा दिये देखते ही देखते शाही सिना में खलबली मच गई रक्त तलाई, भोरों की डापों, हाथियों की चिंधारों और तलवारों की जंकारों से युण जुट्टी चारों तरफ हाहा काद मच गया युद्ध का घटना क्रम अचानक उस समय बदल गया जब प्रताप ने अपने घोड़े चेतक को एड़ लगा कर मान सिंग के हाथी पर चड़ा दिया और उस पर भाले से भरपूर बार किया मान सिंग हौदे में दुबग गया हाथी से उतरते समय चेतक की एक टांक कट गई इस थिती को भांप कर महराना प्रताप के हमशकल सेनापती ज़ाला मान ने महराना प्रताप से आग्या लेकर उनका राजम को धरन किया मुगल सेना जालामान को महराना प्रताब समझ कर उन पर तूप पड़ी जालामान शहीद हो गए उधर चेतक ने अपने स्वामी को पाँच किलोमिटर तक तीन टांगों पर ही लेकर एक बरसाती नाले को पाग किया उसके पश्चा उसके प्राण पखेरू उड़ गए इस युद्ध से महराना प्रताब के मन पर गहरा प्रभाव पड़ा परिनाम स्वरूप उन्होंने मुगलों पर विजय प्राप्त करने तक राजसी ठाट बाट छोड़ने और पत्तों पर भूजन करने का प्रण लिया जिसे उन्होंने जीवन भर निभाया महराना प्रताब ने अपना सैन्निबल बढ़ा कर सर्वप्रथम अरावली परवत की घाटियों में बसे दिवेर पर चड़ाई कर विजय प्राप्त की इसके बाद कुम्भल गड़ पर भी विजय प्राप्त की सिर्फ चित तौड़ गड़ को छोड़ कर सारे मेवान को अपने अधीन कर लिया कालान तर में महराना ने चावंड में अपनी राजधानी स्थापित की इनीज जन्वरी 1597 को राणा प्रताप ने मात्र 57 वर्ष की आयू में इस संसार से प्रयान किया हल्दी घाटी का युद्ध एक सांप्रदाइक युद्ध ना होकर आत्म सम्मान मात्र भूमी की स्वतंत्रता वस्वाधीन ता का संगर्ष था इसका प्रमान ये है कि जहां पर अक्बर की सेना के सेनापती जैपुर के राजा मानसिंग थे वहीं पर महराना प्रताप की सेना के सेनापती काबुल के हाकिम खासूर थे महराना प्रताप स्वतंत्रता की वेदी पर एक ऐसा अंगारा था जो आत्म सम्मान वदेश गौरव के लिए दिन रात जलता रहा धधकता रहा और अंत में बुझ कर भी उसने देश में ऐसा लौह भर दिया जिसकी प्रखर किरणों ने भारत माता को गुलामी की जंजीरों से मुक्त कराने के लिए सदा पेरित किया